अस्सलाम फ्रेंड्स, तो आज हम बनाएंगे palak fish. तो चलो फिर बिस्मिल्लाह करते हैं। तो सबसे पहले हम प्याज फ्राई कर लेते हैं। एक प्याज ले लिया मैंने, इसको अच्छे तरीके से हमने ब्राउन कर लेना है। अब इसमें मैं लहसुन ऐड कर दूंगा और मैं इसमें अब पानी ऐड कर दूंगा। एक टमाटर ले लें, इसको छोटा छोटा आपने काट लेना है, जैसे मर्जी काट लें, लाजमी नहीं छोटा छोटा ही काटना है। हरी मिर्चें दो ले लें, एक चम्मच नमक ले लें, एक चम्मच लाल मिर्च, एक चम्मच हल्दी, एक चम्मच आपने ज़ीरा ले लेना और एक चुटकी आपने अजवाइन ले लेनी है और एक चम्मच आपने कुटी हुई लाल मिर्च। और मैं इसको पकने के लिए छोड़ दूंगा टमाटर और प्याज को कि अच्छे तरीके से गल जाइए हल्की आंच पर। मसाला हो गया हमारा तैयार। तो अब इसके ऊपर मैं फिश को सेट कर दूंगा अच्छे तरीके से। अब दो मिनट के लिए इसको मैं हल्की आंच पे, दो से तीन मिनट के लिए हल्की आंच पे इसको आपने दम पे लगा देना है। तीन मिनट हो गए हमारे, तो अब हम फिश को निकाल लेंगे।
अब इसमें मैं Palak डाल दूंगा। Palak मैंने पहले से बॉईल कर ली है और मैंने Palak को चॉप कर लिया है, तो अब इसमें मैं ऐड कर दूंगा। अब इसमें मैं Palak ऐड कर दूंगा। Palak को हमने अच्छे तरीके से इसका पानी भी खुश्क कर लेना और अच्छे तरीके से आपने इसकी भुनाई भी कर लेनी है, क्योंकि बॉईल मैंने पहले से करके रख ली थी, चॉप भी कर लिया था। सिर्फ अब इसको हमने भूनना है और इसका पानी खुश्क करना है। जितनी अच्छे तरीके से आपने Palak की भुनाई करेंगे उतना ही अच्छा टेस्ट आएगा Palak में। और बच्चे कुछ Palak नहीं भी खाते, इसी बहाने फ़िश के बहाने बच्चे Palak भी खा लेंगे। अब इसके ऊपर मैं फ़िश सेट कर दूंगा और बिल्कुल एक मिनट के लिए ना ना टाइम ऊपर ना नीचे, एक मिनट के लिए आपने इसको दम पे लगा देना है, क्योंकि फ़िश जल्दी गल जाती है। ऐसे ज़्यादा गल गई तो टूटेगी फिर। चले एक मिनट के लिए मैं इसको दम पे लगा दूंगा। एक मिनट हो गया है तो अब हम इसको चेक कर लेते हैं। माशाल्लाह Palak fish होगी हमारी तैयार। तो अब इसको मैं डिश आउट कर लूँगा। उम्मीद करता हूँ कि आज की मेरी रेसिपी आपको बहुत पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।